डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपटीज के साथ, डॉक्टर बंसल लेकर आए है एक स्टेट अफ दियार्थ डाइग्नोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाई-टेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. गंगा नगर का IIMT विश्विद्याले आए दिन किसी ने किसी बात को लेकर सुर्क्यों में रहता है. कभी विश्विद्याले प्रांगर में गौली बारी की घटना है, कभी लड़ाई की घटना. तो कभी चात्रों के भविश्यों के साथ खिलवार किया जाता है. मुर्श्कतिवार को ऐसा ही मामला सामने आए हैं, जिसमें B-Pharma और D-Pharma के चात्रों ने विश्विद्याले के अंदर जम कर हंगाम किया. चात्रों ने आरोप लगाया कि उन्हीं के डिपार्टमेंट के लगबग 300 से अधिक चात्रों को विश्विद्याले पर शासन द्वारा फेल कर दिया गया है. चात्रो का सीधा आरोप है कि बिना पॉपी चेक किये ही चात्रो को फेल कर दिया गया है और चात्रो की कोई भी बास सुनी नहीं जा रही है चात्रों का ये भी आरोपी की विश्वित ध्याले में मौजूद बाउंसरों ने उनकी पिटाए भी की है और उन्हें बंधक बना लिया गया है मेंगेर का ताला लगाकर चात्रों ने मांग किये कि सभी चात्रों को पास किया जाए नहीं तो हम जब तक धना प्रदेशन करेंगे जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होती है वहीं इस पूरे मामले में आयामडी विश्वित ध्याले प्रशासन चुपी साधे हुए है देखे गुस्ताई विज्यादों के धने की कुछ तस्वीरे अभी के लिए दना ही हमारी विडियो उसको ज़्याद ज़्याद लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करना ना भूलें